हेलो फ्रेंड्स, आज है workout डे फाइव और मैं सो के उठ गई थी और मैंने थायराइड की टैबलेट ले ली थी सबसे पहले। देन उसके बाद मैंने गर्म पानी पिया है और उसके साथ मैंने लिया है फ्लैक्स सीड्स, जिसे अलसी का बीज बोलते हैं, तो मैंने वो ले लिया है। और उसके बाद गर्म पानी मैंने गर्म पानी से इसको देन इसी तरीके से आपको चबा चबा के खाना है और उसके बाद आप पी लीजिए गर्म पानी। और कुछ ना कुछ आप अपनी मॉर्निंग रूटीन में ज़रूर ऐड करिएगा, उससे क्या है बहुत ही वेट लॉस में आपको मदद मिलेगी। उसके बाद देन वही मैंने ड्राई फ्रूट लेना होता है तो वो मैंने ले लिए हैं, जो भी आपके पास हो आप ले सकते हैं। देन उसके बाद मैंने चाय पी ली है और उसके बाद ये मोनाको बिस्किट और मैंने पी ली है चाय। हम दोनों बैठ के चाय पी रहे हैं हस्बैंड वाइफ, क्योंकि बेटा सो रहा है तो मैंने रॉड नहीं जलाई है। और उसके बाद ये देखिए मेरा workout शुरू हो गया था। workout के बाद ये आप चेहरा देख सकते हैं लाल हो गया है। और उसके बाद क्या है, मैं लग गई थी ब्रेकफास्ट में। और ब्रेकफास्ट में आज मैंने बनाया है हरा भरा पोहा, जो कि मैंने इस तरीके से ये पोहा मैं दिखा रही हूँ। इसमें क्या है, इसमें आ, मतलब एक इनसाइड मसाला का पैकेट आता है, तो अगर आपको कहीं पर मिल जाए तो आप ज़रूर परचेज़ करिएगा, ये काफ़ी अच्छा होता है। और इसका मसाला जो है पोहा में डाल देने से स्वाद बड़ा ही अच्छा हो जाता है। तो मैंने यहाँ पर जैसे पोहा बनाते हैं उसी तरीके से मैंने जो है मकर राई डाल कर के पोहा बना लिया है और सारी सब्जियाँ मिक्स करके आज मैं पोहा बना रही हूँ, तो काफ़ी अच्छा लगने वाला है। और मैं दे रही हूँ बेटे को, हाँ बेटे को मैंने दे दिया है। देन ये ले लिया है मैंने और अब मैं कर लेती हूँ ब्रेकफास्ट। तो workout के 10-15 मिनट बाद ही मैं ब्रेकफास्ट करती हूँ और कभी तो मैं पहले बना देती हूँ, कभी मैं workout के बाद बनाती हूँ, जैसा भी टाइम मेरे पास होता है। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ पोहा का एंजॉय कर रही हूँ और पोहा के साथ मैंने ली है चाय, जो कि आप लोग जान गए होंगे कि चाय मुझे बहुत ही पसंद है। पोहा एक्चुअली पराठा पोहा सभी के साथ। चलिए जी हो गया। और उसके बाद मैं नहा धो के हो गई थी रेडी, क्योंकि आज जो है आने वाले हैं गणेश जी हमारे यहाँ, तो बस हम उन्हीं को लेने जाएंगे। तो बस नहा धो के मैं रेडी हो गई हूँ और हो गई हूँ तैयार। उसके बाद अब हम चलेंगे मार्केट, तो बनी रहिए, बने रहिएगा आप लोग ब्लॉग में। और उसके बाद ये देखिए हम लोग जो है बाइक से गए थे और क्योंकि गल थोड़ा ना बाज़ार में हो जाती है भीड़ तो यहाँ पर क्या है, ये देखिए सारे मतलब सभी जगह हमने गणेश जी को देखा, उसके बाद मुझे ये पसंद आ गए, आपने देखा। और उसके बाद मैंने इन्हें ले लिया है और अब हम ले चलते हैं अपने घर। ये देखिए, और अब हम ले चलते हैं घर में तो घर में बस हम ले आए हैं। ये देखिए, और बस ढक करके लाया जाता है गणेश जी को तो मैंने भी जो है ढक लिया है। और उसके बाद अब मैं जा रही हूँ मंदिर में। ये देखिए गली में मेरा मंदिर बना हुआ है और ये देखिए तो यही जो है मंदिर में ही हम लोग स्थापित करेंगे। और उसके बाद तब तक क्या था कि हस्बैंड जो है मंदिर में थोड़ा बहुत मतलब फूल माला जो है लगा रहे थे जहाँ पर भी गणेश जी बैठेंगे। तो उससे पहले हमने क्या किया कि गणेश जी को मैं हाथ में पकड़े थी तो मेरा ये न्यू घर बना हुआ है, आपने ब्लॉग देखे होंगे। अभी थोड़ा सा अनकम्प्लीट है, जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो मैं आपको जो है इसका देती रहूँगी सारा कुछ अपडेट। अभी अनकम्प्लीट पड़ा हुआ है तो मैं ब्लॉग नहीं आ रहे हैं मेरे। उसके बाद क्या है, आसन बिछा लिया है यहाँ पर गणेश जी का और अब हम कर देंगे गणेश जी को बिठाल देंगे। बैठिए गणेश जी। और उसके बाद क्या है, मैंने कपड़े को जो है खोल दिया था, तो कपड़े को मैंने खोल दिया है। देन उसके बाद देखिए यहाँ पर मैं आपको दिखाती हूँ, मैं लाई थी गणेश जी के लिए ड्रेस, मुझे बहुत अच्छी लग रही थी। दुकान पे मैं गई तो मुझे ड्रेस बहुत ही अच्छी लगी और माता रानी के लिए भी मैं लाई हूँ अच्छा सा लहंगा। तो मैंने सोचा गणेश जी को पहना देती हूँ। तो देखिए आप, मैं कोशिश तो कर रही हूँ पहनाने की, लेकिन गणेश जी को वस्त्र पहनाने के बाद वो ढक रहे थे, तो मैंने जो है पहले तो पहना दिए, उसके बाद मैंने आगे, आगे आप देखिएगा वीडियो में मैंने जो है वस्त्र हटा दिए हैं, क्योंकि गणेश जी जो प्र, जो प्रतिमा है वो पूरी ढक रही थी तो लुक नहीं आ रहा था। यहाँ पर देखिए देवी जी मेरी कितनी अच्छी लग रही हैं, बड़ा ही प्यारा लहंगा है इनका। और बस गणेश जी को मैंने पटका बोलते हैं वो हाँ उड़ा दिया है। और बस अब हम लोग कर रहे हैं पूजन। और पूजन करने के बाद फिर हम, कोई घर में आता है तो गणेश जी मेहमान ही हैं, जितने भी दिन रहेंगे तो मेहमान आते हैं, सबसे पहले पानी पिलाते हैं। तो बस हम क्या करेंगे, पूजन के बाद आरती करेंगे, आरती के बाद हम उन्हें मोदक खिलाएंगे और पानी पिलाएंगे। ये देखिए आपने देखा ना मोदक, मैंने भोग लगा दिया है मोदक का। और उन, उनके हाथ में कुछ मोदक रखे हुए गणेश जी आते हैं, तो मेरे गणेश जी के हाथ में मोदक नहीं था। एक्चुअली मैं पसंद कर चुकी थी इन्हें, तो मैंने वापस नहीं किया। मैंने कहा चलो इन्हें ही ले चलते हैं और मोदक भाई हम लोग खिलाएंगे, हाथ में रखेंगे भाई, नहीं लिए हैं तो। अच्छा फ्रेंड्स, अगर मोदक वाले लाए जाते हैं तो आप कमेंट में ज़रूर बताना मुझे। और यहाँ पर कुछ नहीं, मैं कर रही हूँ आरती और मोदक से मोदक मैंने खिला दिए हैं। मोदक खिलाने के बाद मैंने पानी जल पिला दिया है उन्हें। तो बस अब जो है आरती करने के बाद देन गणेश जी भी आराम करेंगे। अब हम बना लेंगे इनका भोग। तो मैंने भोग में बनाई हुई थी पूड़ियाँ और खीर और पूड़ी मैंने बनाई हुई थी, वो मैंने भोग लगाई थी, लेकिन मैं सूट नहीं कर पाई क्योंकि मैंने हस्बैंड को दे दिया था, भोग लगा लो आप। तो बस उसके बाद क्या है, दोपहर में मैंने बनाया था लौकी अपने लिए और एक रोटी। ज़्यादा मन नहीं था क्योंकि जब पोहा खा लेते ना, हैवी हो जाता है। तो उसके बाद फिर शाम की ये मैं पी रही हूँ चाय और उसके बाद फिर शाम को भी मैंने आरती की है गणेश जी की और शाम को मैंने भोग लगाने के बाद उन्हें सुला दिया है और हमने भी खा लिया है खाना। शाम को हमने भी जो है बैगन आलू की सब्ज़ी बनाई थी। तो वीडियो पसंद आए फ्रेंड्स तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। यहाँ पर मैंने इस तरीके से मैंने गणेश जी को भी खिला दिया और ये हुआ मेरा workout डे। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर।